नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोग का स्वागत है। मेरे बहुत से फॉलोअर ने कमेंट्स करके और मुझे मेल करके जानना चाहा है कि आचार्य जी वर्ल्ड वॉर की जो सीरीज़ आपने शुरू की थी वो रुक गई है और उसके बारे में आप कुछ बता नहीं रहे। पिछले जितने भी वर्ल्ड वॉर हुए थे, आप उस समय कोई यदि कोई बुज़ुर्ग बच्चे हों या आप गूगल में जाके उसकी स्टडी कीजिए, उस ज़माने में क्या होता था कि लॉकडाउन हो जाया करता था, रात को लाइटें चली जाया करती थी और वो बमों की आवाज़, यदि आप पुरानी मूवीज़ देखिए तो वो सब नज़र आता था। अभी क्या है, ये भी एक प्रकार का वर्ल्ड वॉर ही है। यहाँ पे अभी क्या है, पटाखे या बम नहीं फूट रहे हैं, लेकिन चारों तरफ सन्नाटा है। एक मौत का सन्नाटा पहले भी होता था, मौत का सन्नाटा आज भी है। मेरे एक फॉलोअर ने ये जानना चाहा है कि क्या ये वेपन्स में कन्वर्ट होगा, क्या आपको लगता है कि बम गिरेंगे, ये न्यूक्लियर होगा, ये सब कुछ होगा? 2021 से 22 की जो नव संवत्सर की कुंडली है वो आप लोग उसको देखिए, और ख़ास तौर से उसमें जो पाकिस्तान की जो कुंडली की मैंने विवेचना करी है, वो कुंडली साफ बता रही है कि पाकिस्तान में सत्ता का परिवर्तन और उसके बाद वहाँ के न्यूक्लियर पावर्स का आतंकवादी बोल लीजिए या आप उनके यहाँ जो कट्टरवादी मुस्लिम संगठन है उनके हाथ में आना, बला बला इस प्रकार की बहुत सी कॉम्बिनेशंस दिख रहे हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वर्ल्ड की बहुत सी कंट्रियाँ वर्ल्ड वॉर की तरफ मूव कर रही हैं, उनकी तैयारियाँ चल रही हैं। बस ये है कि वो ट्रिगर दबने वाली बात है। और मैं आज भी कह रहा हूँ कि इसकी जो शुरुआत होगी, हालांकि बहुत लोग बोलते हैं कि टर्की से होगा या अलग-अलग लोगों की दलील होती है, पर मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं ये वॉर जो है वो एशिया में ही होगा और हमारे आसपास ही होगा। मैंने अक्सर बोला है कि भारत और पाकिस्तान बॉर्डर से शुरू होगा और वो सब कहानियाँ अगले इस वर्ष में, मतलब 2021 और 22 के बीच में मुझे होती हुई दिख रही हैं। अभी तो मैं ये कहूँगा कि जो कोरोना का जो कहर चल रहा है, हमें इससे उबरना है। तो मैं तो ये चाहूँगा कि मेरी प्रिडिक्शन सही ना हो, लेकिन तैयारियाँ बिल्कुल वैसे ही हैं हर मुल्क की। और कहते हैं ना कि जैसे कॉरपोरेट पॉलिटिक्स होती है, ऐसे ही कुछ पॉलिटिक्स ऐसी होती हैं जो किसी के समझ में नहीं आती है। वर्ल्ड को चलाने वाले कुछ लोग होते हैं, उनके लिए एक, एक आम आदमी की जान की कोई कीमत नहीं होती है। और कोरोना उसका एक एग्जाम्पल रहा है, लेकिन अब ये जो कोरोना है वो इनके हाथ से निकल चुका है और उसने अपना एक नया रूप दिखाया है। मैंने अक्सर बोला है कि राहु एक छलिया ग्रह है, राहु को समझना, उसको पकड़ना बहुत मुश्किल होता है। हालांकि मेडिकल साइंस में राहु बहुत इंपॉर्टेंट होता है। राहु जहर है और जहर से दवाइयाँ बनती हैं। तो अब देखना ये है कि आगे क्या होता है, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि हम लोग उधर ही बढ़ रहे हैं और वो एक तबाही का एक मंजर होगा। मैंने बार बार बोला है अपने फॉलोअर्स को कि 10 साल बहुत ख़राब हैं, जिसमें से 2 साल निकल चुके हैं, 8 साल अभी हमको और इस कठिन दौर से निकलना है। इकोनॉमी लगभग लगभग टूट चुकी है और गरीबी का आलम मैं आपसे बता नहीं सकता, आप लोग मुझसे बेहतर जानते हैं। तो मैं ऐसी कोई भविष्यवाणी नहीं करूंगा कि जिससे एक लोगों में असंतोष हो, लोगों में डर हो। मैं तो ये चाहूँगा कि हर आदमी सक्षम हो और इस बीमारी से निकले। और कहते हैं ना कि सुख के पीछे दुख होता है, दुख के पीछे सुख होता है। तो ये घड़ी जो है ये एक दुख की घड़ी है और हमें पूरी उम्मीद है कि सुख पीछे है, बस उसके आने की देर है। तो मैं ये चाहूँगा कि सुख जल्दी आए और किसी तरह इस पर हम लोग कंट्रोल करें। लेकिन वर्ल्ड वॉर की जहाँ तक बात है, उसकी बिसात बिछ चुकी है, बस टिकट दबने की बात है। देखते हैं कब होता है। नमस्कार।